Hello guys, finally Realme का 8i India में लॉन्च हो चुका है four G B plus sixty four G B variant के साथ। ये आपको फोर्टीन थाउजेंड के प्राइस में मिलेगा। अगर आप एक बजट फ्रेंडली स्मार्टफोन ख़रीदने का सोच रहे हो तो ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। ये इंडिया का पहला स्मार्टफोन है जिसमें MediaTek Helio G ninety six processor है और फाइव थाउजेंड एम एच की battery, one twenty hertz refresh rate वाला डिस्प्ले और बहुत कुछ जानने को मिलेगा इस वीडियो में। तो कर देना वीडियो को लाइक। वीडियो का लाइक का टारगेट हम रखेंगे पाँच हज़ार लाइक का। आई होप आप कर दोगे। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की बात करें, बैक साइड में आपको पॉलीकार्बोनेट बैक देखने को मिलता है। देखने में फ़ोन काफ़ी अच्छा शाइनी है, मगर फिंगरप्रिंट मैग्नेट है। ये 8.5 mm थिकनेस के साथ आता है और 194 ग्राम का है। दोस्तों क्विकली पोर्ट्स एंड बटन्स की बात करें, नीचे आपको 3.5 mm jack, mic hole, type C port, speaker grill और लेफ्ट साइड में सिम कार्ड ट्रे। नीचे वॉल्यूम अप डाउन की, राइट साइड में पावर ऑन ऑफ बटन, इसी में फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है। दोस्तों डिस्प्ले की बात करें, 6.6 inch F H D plus I P S L C D display है विथ 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और 600 नीट्स की ब्राइटनेस है। दोस्तों इसमें डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। दोस्तों परफॉर्मेंस की बात करूं, ये MediaTek Helio G ninety six processor के साथ आता है और ये ट्वेल्व एन एम पर बेस है। वैसे दोस्तों इसमें हेलियो जी नाइन्टी सिक्स के वजह से आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले मिलता है और इसमें बी जी एम आई गेम भी एच डी पर खेल सकते हो। गेमिंग एक्सपीरियंस आपको स्मूथ देखने को मिलता है। परफॉर्मेंस के मामले में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। दोस्तों इसमें ओ एस की बात करूँ, Realme U I two point zero है। ये एंड्रॉयड इलेवन पर काम करता है। ये फ़ोन आपको दो वेरिएंट में देखने को मिलेगा, four G B plus sixty four G B और six G B plus one twenty eight G B storage के साथ। कैमरास की बात करें, इसमें बैक साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप, जिसमें 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा देखने को मिलेगा। दोस्तों इसमें कैमरा क्वालिटी ठीक ठाक है। साथ ही फ्रंट में पंचोल के साथ 16 मेगापिक्सल है। इसमें 5000 एम एच की बैटरी है विथ 18 वाट चार्जिंग के साथ। दोस्तों इसमें सभी सेंसर देखने को मिलते हैं, side mounted fingerprint sensor, face unlock feature और थ्री पॉइंट फाइव एम जैक भी है। दोस्तों ये सारे स्पेसिफिकेशन आपको realme 8i में देखने को मिलेंगे।
वैसे दोस्तों, अगर आप परफॉर्मेंस बेस्ड फ़ोन ख़रीदने की सोच रहे हो तो आप इसे ज़रूर ख़रीद सकते हो। इसमें हेलियो जी नाइन्टी सिक्स है और 50 मेगापिक्सल का नया सेंसर है। दोस्तों, इसमें नोटिफिकेशन लाइट और एफएम रेडियो देखने को नहीं मिलेंगे। ओवरऑल दोस्तों, realme 8i के बारे में इतना ही। वैसे दोस्तों, आपको ये फ़ोन कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।